BCCI ना सुधरा है ना सुधरेगा और ना लॉन्ग टर्म प्लानिंग या कोई भी प्लानिंग लेकर चलता है। इंडियन टीम के लेजेंडरी प्लेयर्स खुद इतने इनसिक्योर हैं, वो आज इस स्क्वाड से पता लग जाता है। रेस्ट करना चाहते हैं या इन्हें आराम दिया जाएगा और लोगों को टेस्ट किया जाएगा, ये सभी अफवाहें थी। बात करने जा रहे हैं India tour of West Indies ODI और टेस्ट मैचेस के लिए स्क्वाड अनाउंस हो गया है। Let's talk. Easy target था चेतेश्वर पुजारा को निकालना और ये बताने के लिए कि हम जो है कड़े डिसीजंस ले रहे हैं, वो कर दिया गया। चेतेश्वर पुजारा की छुट्टी कर दी गई, बट इस BCCI के डिसीजन से कोई भरोसा नहीं है कि कल आकर कह दे कि वो तो रेस्ट में था। हमने तो चेतेश्वर पुजारा को केवल और केवल इस टूर के लिए रेस्ट दी थी, निकाला थोड़ी ना था, क्योंकि Ajinkya Rahane इस दौरे के लिए उप कप्तान हो गए हैं। जी हाँ, लास्ट मैच में एक मैच की परफॉर्मेंस के बेसिस पर जो व्यक्ति आपने निकाल कर रखा हुआ था उसे उपकप्तान बना दिया है। इसके अलावा जो कप्तान उस डब्ल्यूटीसी साइकिल में कंप्लीटली जो है फिट नहीं रहा और खुद कप्तानी नहीं की, उसे नेक्स्ट साइकिल के लिए कप्तानी दे दी गई। और अपने वो डिसीजंस जो डब्ल्यूटीसी फाइनल तक आपने बुरे लिए, उन्हें भी करेक्ट करने का जो है मादा नहीं रखा BCCI ने, जैसे विकेट कीपर के ऊपर एक जिद, इसके अलावा फास्ट बॉलर्स में जेन्युइन फास्ट बॉलर्स को और लाना और उन्हें और इनकरेज करना, ये सब कुछ नहीं किया गया। खैर, पहले टेस्ट मैच के स्क्वाड को देख लेते हैं, आपके स्क्रीन पर भी आएगा। TESTSquad है Rohit Sharma (Capt). अब क्या rohit sharma को कैप्टनसी देनी चाहिए थी डब्ल्यूटीसी फाइनल के बाद भी? मेरी पर्सनल राय ब्रंट है कि नहीं, बिल्कुल नहीं देनी चाहिए थी। और मुझे rohit sharma के फैन से कुछ लेना देना नहीं है। टीम इंडिया उनके अंडर लथार्जिक, टीम इंडिया उनके अंडर जो है बिलो पावर दिखी है और इसमें शर्म की बात नहीं है, करेक्ट करने की बात है। उसके बाद Shubman Gill, बहुत आसानी से Shubman Gill और Ruturaj Gaikwad भी हैं, इन दोनों में से किसी को उप कप्तानी दी जा सकती थी, बट नहीं दी गई। क्यों? क्योंकि BCCI जो है कड़े कदम उठाने से तो डरता ही है, बट सही कदम या सही कुछ इनकरेज करने से तो बिल्कुल जो है डरता है। कभी-कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि ये भारतीय टीम की या भारतीय cricket टीम का भलाई नहीं चाहते हैं, ये केवल और केवल for that short period of time marketing के ऊपर केवल और केवल पैसों को लेना चाहते हैं। और ऐसे वैसे डिसीजंस ये इसीलिए लेते हैं जैसे कि इन्होंने रहाणे को उपकप्तान बना दिया कि न्यूज़ बस जो है वो बनेगी। खैर, rohit Sharma, Shubman Gill, Ruturaj Gaikwad, Virat Kohli, Jaiswal की एंट्री होती है TESTSquad में। Ajinkya Rahane, KS Bharat, KS Bharat as a wicket keeper अभी भी रखे गए हैं, सेकंड विकेट कीपर हैं Ishan Kishan. और I am surprised and shocked जो KS Bharat ने आपको डब्ल्यूटीसी में दिखाया, भाई साहब उनके बैट पकड़कर बॉल पर मारने के वांदे लगे हुए थे, still you are backing him. R Ashwin जो डब्ल्यूटीसी में नहीं खेले, आप उन्हें वापस लेकर आए हैं, कोई रेस्ट नहीं, कोई कुछ नहीं, और इन जैसे दौरों पर जो कि टेस्ट मैचेस का बहुत जो है कम आपने खेलना है कुछ दिनों तक, यानी कि अब ये टेस्ट मैचेस के बाद बहुत देर के बाद टेस्ट मैचेस जो हैं दोबारा से होंगे, आपके पास चांस था और एक नई जो है बॉलर्स को टेस्ट करने का। R Ashwin यहां पर है, जडेजा यहां पर है, Axar Patel यहां पर है, यानी कि कोई भी चेंजेस। एग्जाम्पल के तौर पर कुलचा की जोड़ी आप टेस्ट मैच में भी जो है वो देख सकते थे, Kuldeep Yadav लेफ्ट आर्मर हो जाते और आपके Yuzvendra Chahal जो है वो लेग स्पिनर हो जाते और वेस्ट इंडीज में उनका जलवा देखा जा सकता था बिना किसी प्रेशर के। बट यहां पर R Ashwin, Jadeja और आपके Axar Patel वापस, या इवन Axar Patel को जो है वहां पर भेजा जा सकता था इन तीनों के साथ या दोनों के साथ, कुलचा के साथ, I mean to say, so that कि आप Axar Patel को खुद कहें कि भाई अगर हम कुलचा की जोड़ी नहीं भी खिलाएंगे, आप एज Axar Patel जो है फ्रंट लीड कीजिए बॉलिंग को, let's see कि कैसे करते हैं। बट वो भी नहीं BCCI से हुआ। मोहम्मद Siraj, Mukesh Kumar, Jaydev Unadkat, Navdeep Saini. मोहम्मद Siraj को रेस्ट की जरूरत नहीं है, बट मोहम्मद शामी को है। अब ये लॉजिक मेरे को समझ नहीं आया, क्या मोहम्मद शामी से पीछा छुड़ाया जा रहा है? सोचने की बात है। इसके अलावा Navdeep Saini, वाह जी वाह, ये वापस वहां पर आए हैं। Jaydev Unadkat वहां पर खेलेंगे, Mukesh Kumar वहां पर खेलेंगे। अब आप खुद सोच लीजिए टेस्ट मैचों के लिए BCCI की सोच क्या है। मैं पॉजिटिव सोचने की कोशिश करता हूं। फॉर एग्जांपल इंडिया का नंबर वन पेसर बन जाता है Mukesh Kumar, Jaydev Unadkat और Navdeep Saini. अब खुद सोचो, मुझे तो हंसी आई है, हा हा हा, बट आपको क्या लगा कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि अगर मैं पॉजिटिव सोचूं, मैं इस स्क्वाड को इमेजिन नहीं कर सकता बॉलिंग के लिए, जहां लीड करेंगे Mukesh Kumar, Jaydev Unadkat साथ में डालेंगे, Navdeep Saini भी साथ में होंगे और मोहम्मद Siraj तो ऑलरेडी पक्के ही हैं, सो इसलिए मैंने ये तीनों नाम लिए। चलिए एक कदम और आगे चलते हैं। क्या होता अगर यहां पर मोहम्मद Siraj के साथ आपका one of the best pace bowler, जो कि स्पीड में पेस मैं बेस्ट कह रहा हूं, उमरान मलिक होता, यानी कि ये दो जो है शुरुआत करते। नंबर तीन पर या वन चेंज जो है अर्शदीप अपने लेफ्ट आर्मर से आता, एग्जाम्पल के तौर पर ही बता रहा हूं। उसके बाद कुलचा की जोड़ी, एक बाएं हाथ से जो है डालता और एक लेग स्पिन डालता। तो ये पांच बॉलर्स का कॉम्बिनेशन अगर वेस्ट इंडीज के दौरे पर चला भी जाता, क्या बुरा लगता इन लोगों को? एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं केवल केवल, हो सकता है इसके अलावा और ऑप्शंस बहुत हों, बट आपको उन ऑप्शंस पर जाना चाहिए जो आप फ्यूचर देख रहे हैं। आप प्रेजेंट में केवल और केवल खराब कर रहे हैं, पास्ट में आप खराब कर चुके हैं। और किस तरह की सोच है, एक व्यक्ति पढ़ाई करता है ये सोचकर कि उसे साल के बाद एग्जाम देना है, तो उस, उस तरह पेश करो। BCCI की हरकतें उन स्टूडेंट्स की तरह है कि एक रात पहले पढ़ेंगे और बस लगभग पासिंग मार्क्स मिल जाएं। बट cricket जहां तक हम जानते हैं, इंडिया पासिंग मार्क्स के लिए नहीं है। cricket में इंडिया जो है टॉप ऑफ द टेबल होना चाहिए और उसे भी विनर के तौर पर निकलना चाहिए।
आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। ओडीआई स्क्वाड भी देख लेते हैं, आपके स्क्रीन पर ओडीआई स्क्वाड भी है। Rohit Sharma again captain, obviously ODI में rohit sharma जो है बनते भी हैं, जब तक वर्ल्ड कप ये हारते नहीं है या जीतते नहीं है तब तक कोई डिसीजन नहीं होना चाहिए। Shubman Gill, Ruturaj Gaikwad, Ruturaj Gaikwad को दोनों टीम्स में जगह मिल गई है। Virat Kohli, Surya Kumar Yadav, Sanju Samson wicket keeper, और संजू सैमसन विकेट कीपर अगर टेस्ट मैच में भी आ जाते तो इनका क्या जाता। Ishan Kishan, Hardik Pandya vice captain, interesting, Hardik Pandya vice captain यानी कि कैप्टन दोनों, यानी कि वनडेज में और टी ट्वेंटीज में पॉसिबली एक ही होगा, प्रोवाइडेड Hardik Pandya अपनी फिटनेस पर जोर दें। और टी ट्वेंटी स्क्वाड अनाउंस नहीं हुआ है, आ, जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक तो नहीं हुआ है, एंड I hope वहां पर Hardik Pandya ही कैप्टन हो, वहां पर कहीं वापस rohit sharma कैप्टनसी करते ना दिखें, क्योंकि अब इन्हें कोई रेस्ट भी नहीं चाहिए, क्योंकि अपनी जगह पर खतरा जो है। Anyways, Shardul Thakur, Ravindra Jadeja, Axar Patel, Yuzvendra Chahal, Kuldeep Yadav. ODI squad में कुलचा की जोड़ी आ गई है, Jaydev Unadkat, Mohd Siraj, Umran Malik, Mukesh Kumar. तो ये है ओडीआई स्क्वाड। ओडीआई स्क्वाड में आप अगर एक्सपेरिमेंट्स करते तो ज़्यादा बेहतर हो भी सकता था, बट आप नहीं करेंगे क्योंकि वर्ल्ड कप आपके सामने है। सो that makes sense कि आप rohit sharma को वो टीम खिलाने दो rohit sharma की जो वर्ल्ड कप में खेलेगी। बट यहां पर मैं क्या देख रहा हूं, यहां पर मैं देख रहा हूं हमारे पास बॉलर्स कौन है, उमरान मलिक, Mukesh Kumar, Jaydev Unadkat, Mohd Siraj. तो हम ये चार पेसर्स के साथ जा रहे हैं वर्ल्ड कप में, या मानकर चलो क्या ये वो पेसर्स होंगे अगर बुमराह नहीं आता है, या आप शमी के अलावा भी सोच रहे हो तो ये वो चार पेसर्स होंगे। भाई मुझे तो डर लगेगा वर्ल्ड कप में। इसके अलावा बैटिंग में अगर आप इस टीम में देखें तो संजू सैमसन आए हैं, अच्छी बात है, Ishan Kishan यहां पर हैं, तो इसका मतलब इन दोनों में से एक बंदा जो है जाएगा जब आपके केएल राहुल वापस आएंगे। स्टिल दोनों की चॉइस अच्छी है। इसके अलावा Surya Kumar Yadav यहां पर हैं ही हैं, virat kohli हैं, Ruturaj Gaikwad आ चुके हैं। सो काइंड ऑफ अ ठीक ठाक स्क्वाड लगता है, बुरा स्क्वाड नहीं लगता है। तो आपकी क्या राय है जरूर बताइए। बट टेस्ट मैचेस में ये जो स्क्वाड इन्होंने दिया है ये बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है एज अ फैन मेरे लिए। तो ये BCCI कभी जो है दूर का नहीं सोचती है, और मुझे तो वाकई ये लगने लग गया है कि BCCI भारत का ही नहीं सोचती है, ये केवल और केवल मार्केटिंग और प्रमोशंस के ऊपर ज्यादा ध्यान देती है। आपका क्या विचार है नीचे जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।